नमस्कार, मैं हूं अवनींद्र आशुतोष, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम छू लो आसमान में। आज हम मिलाएंगे आपको एक ऐसे कलाकार से जिनके अंदर बहुत कुछ है। हाथों में सरस्वती है, गले में सरस्वती है, क्योंकि वो लिखती भी हैं और गाती भी हैं। हमारे साथ हैं बीना सिंह। बीना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते, thank you सो मच.
और आज की तारीख में अक्सर कहा जाता है कि विकास हो रहा है, तकनीकी रूप से हम बहुत आगे बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन जहाँ टैलेंट की बात होती है, आपको क्या लगता है टैलेंट किस तरह से आगे बढ़ता है इंसान का?
देखिए, सबसे पहले तो अपने अंदर एक क्रेज़ होना चाहिए, एक पैशन होना चाहिए कि मुझे कुछ करना है लाइफ में।
हम्म। जी।
जब तक वो नहीं होगा हम आगे बढ़ नहीं सकते।
हम्म।
तो पहले अंदर बहुत ही मैडनेस होनी चाहिए, उसके बाद मैडनेस के साथ साथ आपके आपको आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है।
ताकि घर वाले और आसपास के लोग जो हैं पागल पागल बोले, ये तो पागल है, ऐसा ऐ, ऐसा हुआ आपके साथ?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी जी, वो न, जब तक नहीं होगा। बिल्कुल। हाँ हाँ, बहुत बहुत बारी <laughs> घर में लोग बोलते हैं ये पागल है, गाती रहती है, कुछ भी करती रहती है, बट उससे मुझे बहुत खुशी मिलती है और मुझे आगे उसको लेके आगे बढ़ना है।
हम्म।
ये मेरे अंदर पहले से ही था, तो मैंने कहा अब जो मर्जी हो जाए।
ये जो सफ़र आपने शुरू किया, कब और कैसे, किन हालातों में शुरू किया?
जी। देखिए, बचपन में मैं गाती थी, बट मैंने उसको सीरियसली नहीं लिया। मतलब स्टेज पे गाया करती थी कॉलेज वगैरह में। एंड कविता पोडवाल जी हमारे कॉलेज में थी, तो ऐसे गाते गाते गाई, मैंने ध्यान नहीं दिया।
हम्म।
उन, उन्होंने मेरे वो मेरे पास आई और उन्होंने मुझे कॉम्प्लीमेंट दिया कि तुझी आवाज़ खूब लय गोड आहे, तो थिंक अबाउट it.
हम्म। हम्म, हम्म।
तब मैंने मेरे दिमाग में आया तो था, लेकिन ऐसा कुछ माहौल नहीं बन पाया कि मुझे सिंगिंग कर पाऊँ या कुछ।
जी। हम्म।
फिर शादी उसके कुछ सालों बाद ऐसा लगा कि कुछ कमी सी लग रही है लाइफ में, कि रूटीन है, ये है।
हम्म, हम्म।
फिर मैंने सोचा कि नहीं, संगीत से प्यार तो है तो उसको डेवलप करते हैं। फिर मैंने ट्रेनिंग शुरू की, क्लासिकल किया, वोकल ट्रेनिंग ली और ऐसा धीरे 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 करके आज इस मुकाम पे हूँ जहाँ पे मेरे काफ़ी गाने हैं, खुद लिखे भी है, गाए हैं, प्रोड्यूस भी किए हैं।
जी। हम्म, हम्म।
तो
ऐसा कौन सा गीत आपको ज़्यादा पसंद है जो आपने लिखा है और बहुत ज़्यादा मतलब पब्लिक में उसको पसंद किया गया है?
अभी हाल ही में मैंने एक पंजाबी गाना लिखा और प्रोड्यूस किया, गाया है, सोहणिया रांझणा दिल जानिया।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो बहुत लोगों ने अप्रिशिएट किया, उसमें मैंने एक्टिंग भी करी हुई है।
Very good, very good.
तो अच्छा है।
हम चाहेंगे हमारे दर्शकों को आप ज़रूर सुनाने की कोशिश करें, क्योंकि दर्शक भी समझ लें कि आपके अंदर कितनी गहराई है टैलेंट के मामले में।
जी। जी जी जी। जी सर। सोहणिया रांझणा माहिया दिल जानिया, सोहणिया रांझणा माहिया दिल जानिया, तैनू वेखिया ते मैनू प्यार हो गया, मैनू उस रब दा दीदार हो गया, तैनू वेखिया ते मैनू प्यार हो गया, उस रब दा दीदार हो गया, दिल नू कर एक्सचेंज माहिए, तुहाडे नाल दिल दिलदार हो गया।
वाह वाह।
मेरे सोहणिया मेरे रांझणा मेरे माहिया, मेरे सोहणिया मेरे माहिया दिल जानिया, मेरे सोहणिया मेरे माहिया दिल जानिया, मेरे सोहणिया मेरे माहिया दिल जानिया।
बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। वाकई पंजाबी गीतों का जो मा, मार्केट है वो पूरी दुनिया में है, ऐसी कोई शायद जगह नहीं होगी जहाँ पंजाबी गीत नहीं सुने जाते हों।
जी जी।
तो आपने उस तरह की भी तैयारी की है कि मार्केट वहाँ तक लेके जाऊँ?
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। अभी इस गाने के बाद ऐसा है कि आ, मेरे दिमाग में ऐसा है कि मुझे म्यूज़िक भी कंपोज़ करना है।
Very good.
तो हाल ही में ऐसे ही बस आ, लिख रही थी और ऐसे ही कुछ बना है, तो उम्मीद है कि कुछ दिनों में वो बाहर आ जाए with my lyrics, my music composition and my singing.
हम्म हम्म very good, बहुत बहुत अच्छी बात है ये तो।
<laughs>
और अभी यूट्यूब पे आपके गीत ने बहुत धूम मचाया हुआ है, ओ डैडी, वो हम चाहेंगे कि ज़रूर ज़रूर उस बारे में बताएं, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
जी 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 जी। एक्चुअली ऐसे ही था कि मैं और मेरी फ्रेंड जिन्होंने ये डायरेक्ट किया है, एकता जी, हम लोग ऐसे ही बातें कर रहे थे कि क्या करें क्या करें।
हम्म
पहले सॉन्ग का हुआ, फिर ऐसे ही बात निकली कि चलो मूवी बनाते हैं, और ऐसे ही हम मजाक मजाक में हमने इतनी अच्छी मूवी बना दी।
हम्म
और एकता ने बहुत खूबसूरती से गीत लिखा जो बेटी हूँ मैं।
हम्म आपने गाया भी बहुत अच्छा है।
<laughs> उसके लिरिक्स बहुत ही अच्छे हैं और इसकी मूवी की जो थीम भी है।
बिल्कुल आज का आज का जो समाज है उसे बेटियों के प्रति जो सोच है वो बिल्कुल फील होता है इस गाने में, तो हम चाहेंगे कि दर्शकों को ज़रूर सुनाएं वो।
जी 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 जी। हाँ। बेटी हूँ मैं कोई श्राप नहीं, क्या मैं तेरी पहचान नहीं। बेटी हूँ मैं कोई श्राप नहीं, क्या मैं तेरी पहचान नहीं। पापा क्या मैं तेरी पहचान नहीं।
बहुत बढ़िया। और क्या क्या तैयारी कर रही हैं आजकल? इंडस्ट्री में बहुत कुछ चेंज हुआ है आजकल, आज का जो गाना है पहले का जो गाना था बहुत कुछ बदल गया है।
जी एक्चुअली अगर हम कंपेयर करें तो पहले के ज़माने के जो गाने थे सिर्फ लिरिक्स से आगे चलते थे, मीन्स वो सुनो फील करो, ऐसे बहुत ज़्यादा नहीं, बट लिरिक्स पे ज़्यादा फोकस होते थे।
जी। हम्म
अब ऐसा है कि म्यूज़िक पे ज़्यादा फोकस होता है because like you know हम यंगस्टर्स हैं, उन टेक्निक ज़्यादा आ गया, तो यंगस्टर्स को सिर्फ एक फड़कते तड़कते गाने चाहिए, लिरिक्स बहुत कम आ, मतलब इम्प्लीके
hmm टेक्निक टेक्निक ज़्यादा आ गया उसमें। हम्म तो इस माहौल में आप किस तरह के गाने लिखेंगे और गाएंगी अगर ऐसा माहौल मिलेगा तो?
नहीं नहीं, मुझे लिरिक्स में बहुत अच्छा लगता, लिरिक्स के भी मीनिंग होने चाहिए और म्यूज़िक भी अच्छा होना चाहिए कि मतलब हर तरह से वो पूरा अच्छा होना चाहिए।
हम्म हम्म हाँ। हम्म
तो लिरिक्स पे भी मैं ध्यान देती हूँ, ऐसा नहीं है, बट होपफुली कि लोगों को पसंद आना चाहिए, ऐसा गीत बहुत ज़रूरी है आना मार्केट में।
हम्म लता मंगेशकर जी का नाम आपने सुना ही है।
वो तो मेरी आइडल है।
लता जी लता जी को आप किस नज़रिए से देखती हैं?
एक, एक सिंगर, एक देवी।
हाँ, वो तो मेरी आइडल है, ए, वो तो मेरी आइडल है।
हम्म,
मैंने बचपन से उनके गाने बहुत सुने हैं, मतलब बहुत ज़्यादा सुने हैं।
हम्म,
फिर धीरे-धीरे, अ, बाकी सब सिंगर्स आए, बट अभी भी मेरे दिल में उनके लिए बहुत बहुत ज़्यादा वैल्यू है। मीन्स कोई टक्कर नहीं दे पाया उनको।
बिल्कुल।
तो
किसी पेड़ पर जब लता चढ़ती है तो कहा जाता है कि पेड़ का भविष्य खत्म हो जाता है।
हम्म।
लता जी ने अपने आप को लता ही साबित किया है, क्योंकि उन्होंने संगीत और गीत के अलावा कुछ सोचा ही नहीं है।
जी। बिल्कुल।
आपने और क्या-क्या सोचा है अपने लिए? जैसे आपने तो कहा कि मैं एक्टिंग भी कर रही हूँ।
नहीं, वो तो एवं ही मतलब छोटा-मोटा था, सभी ने कहा कि मैम आप कर लो करके, तो मैंने वो तो, अ, अ, वो ऐसे ही डाल दिया था मुझे <laughs> रोल में, लेकिन मेरा मेन फोर्टे जो है वो सिंगिंग है और साथ-साथ में मैं लिखती भी हूँ।
हम्म। हम्म। जी।
मैंने, अ, एक बुक भी लिखी सोल कनेक्शन, जो यूएसए में रिलीज़ हुई थी और सेकेंड दिसंबर।
वाह वाह।
और, अ, सबसे खुशी की बात यह है कि, अ, बप्पी दा जो हैं उन्होंने उस पर ऑटोग्राफ दिया, तो ये मतलब मेरे लिए सबसे best moment of the life है।
हम्म। बहुत बड़ी बात, सही बात है।
बहुत मेहनत करी थी ये बुक के लिए मैंने और बहुत अच्छी रिस्पॉन्स मिली।
हम्म।
तो ऐसे आर्टिकल्स भी लिखती हूँ मैं, यूएसए के साथ टाई अप भी किया है उनके साथ, तो आर्टिकल्स लिखती हूँ।
हम्म।
तो लिखने का भी वो ऐसे ही है, नेचुरल है, मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने सोचा कि मुझे क्या करना चाहिए लाइफ में।
हम्म।
एक होता है अपने अंदर एक, हाँ, एक होता है अंदर एक इंस्टिंक्ट होती है इंसान के ना, एक कॉन्शियस होती है जो आपको बोलता रहता है कि ये करो वो करो।
अनायास होता है सब कुछ। हम्म, हम्म। जैसे हमें भूख लगती है तो हम खाते हैं, कई बार बगैर भूख के भी कुछ खाते हैं।
जी, जी।
तो आपको भूख लगती है लिखने?
जी, जी, जी। तो बहुत <laughs> बिल्कुल, बहुत, बहुत। कभी-कभी ऐसा होता है कि रात को 1 बजे मेरे दिमाग में कुछ आ गया ऐसे, तो फिर मैं मोबाइल ऑन करके ना फिर उसमें मैं नोटपैड पे लिरिक्स या जो भी है लिख देती हूँ ताकि मैं भूल ना पाऊँ।
हम्म। हम्म।
मतलब ऐसा भी होता है, कभी सफ़र कर रही हूँ तो मेरे दिमाग में आता है तो मैं उसको लिख लेती हूँ। तो वो कभी भी लाइक you know.
बिल्कुल। आज की जो स्थिति है बेटियों की देश में, अगर हम बात करें, लड़कियों की बात करें, महिलाओं की बात करें, उनकी सुरक्षा को लेकर जब बात होती है तब आप महिला होने के नाते क्या सोचती हैं?
देखिए, अ, सुरक्षा तो थोड़ा सा है, एक मैटर ऑफ डाउट है यहाँ पे, अ, लेकिन कुछ कुछ एरिया में ज़्यादा है।
हम्म।
Like if you talk about Mumbai, तो मुंबई में है, अ, इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं है महिलाओं को लेकर, क्योंकि यहाँ पे सेफ्टी मेजर्स भी हैं और रात को भी लोग ट्रैवल करते हैं, तो इसीलिए इतनी दिक्कत नहीं है जितनी स-, बाकी सब, अ, स्टेट्स में, जैसे ज़्यादातर दिल्ली से हम सुनते हैं, यूपी से, सो प्रॉबेबली वहाँ पे मुझे लगता है कि बहुत सारी चीज़ें होनी चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। कभी इस दिशा में भी कुछ लिख, लिखने की कोशिश करेंगे आप? उस, उससे, उससे कभी मतलब, उम, अ, क्या बोलते हैं, ताकत बढ़े, शक्ति बढ़े औरतों के अंदर?
अ, अभी तक स- हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। मैंने एक्चुअली वुमेन्स के ऊपर लिखा था, ये गाया था गाना, It has come on YouTube और it's you करके गाना है, तो उसमें यही है, वुमेन्स के पावर के ऊपर ही है, बट सुरक्षा के बारे में इतना नहीं है मैंने लिखा, बट It is about women, you know.
जी। हम्म। ज़रूर सोचिएगा, क्योंकि अभी ज़रूरत है कि उस दिशा में भी लोग कारगर कदम उठाएं और जब बात प्रतिभा की हो, संस्कारों की हो, सुरक्षा की हो, तब एक महिला बहुत अच्छा लिख सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उनको एहसास है उस चीज़ का ना, they can feel it. तो सोचा नहीं, बट आपने अभी बोला है तो डेफिनेटली मैं सोचूंगी और लिखूंगी, कोशिश ज़रूर करूंगी कि हो सकता है कि क्या होता है कई बार शब्द के भी असर हो जाते हैं, पता नहीं चलता है बट हो जाते हैं कई बारी।
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
तो डेफिनेटली मैं इस पर ज़रूर गौर करूँगी।
बिल्कुल। और आज का जो गीत संगीत है उसमें आप अपने आप को कहाँ पाती हैं?
जी जी। अभी तो मैं बिगिनर हूँ, I think बहुत लंबी जर्नी है और बहुत आगे जाना है।
हम्म,
मैं तो हमेशा यही सोचती हूँ कि every day is a learning process.
हम्म।
मुझे uh, कुछ आता नहीं है अभी, और सीखना है और सीखना है और सीखना है, तो लॉन्ग वे टू गो जब तक मैं <laughs> नहीं नहीं, सच में
ये तो बड़प्पन है आपका कि आप ऐसी बात कर रही हैं। ये तो आज एक गीत हिट नहीं होता है लेकिन यूट्यूब पे भी आता है तो लोगों को लगता है मैं स्टार बन गया।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, मुझे बहुत आगे बढ़ना है, मुझे बहुत।
अगर आप बहुत बड़ी स्टार बन गई तब आपकी गतिविधियों में कुछ परिवर्तन होगा देखने को?
जी। गतिविधि इन the sense मतलब किस वे में?
आपका जो अंदाज है मिलने का, जुलने का, लोगों से,
नहीं, मैं सेम रहूँगी। मैं मैं बचपन से ऐसी हूँ और ऐसी ही।
सब ऐसा ही बोलते हैं।
नहीं नहीं, मैं मेरा नहीं, मैं मैं अपने बारे में नहीं बोल सकती, लेकिन जो भी मुझे जानते हैं।
मेरा अनुभव रहा है, मैंने बहुत सारे लोगों का इंटरव्यू किया है और बद-, बदल जाते हैं लोग।
<laughs> नहीं, एक्चुअली क्या है कि मैं खुद नहीं बोल पाऊँगी, लेकिन मेरे जो जानने वाले हैं, जो मुझे जानते हैं, पहले से जानते हैं, वो मेरे बता पाएंगे कि मैं वैसी की वैसी हूँ, क्योंकि मेरे अंदर वो फीलिंग ही नहीं आती कि अरे यार मेरे इतने गाने आए, मुझे तो अभी ऐसा करना चाहिए, वैसा वैसी कोई भावना नहीं आती है।
हम्म।
और भगवान से यही प्रार्थना है कि मेरी यही भावना रहे हमेशा।
मान लीजिए आप टॉप की स्टार बन गई हैं, मान लीजिए कि आप नंबर वन पे आप हैं, तो उस दिशा में, उस मूड पे, उस मोड़ पे कौन सा गीत गाना पसंद करेंगे आप?
ओके, हाँ। ज़ाहिर है मेरा कोई हिट गाना होगा तो मैं वही गाऊंगी।
हम्म। तो अभी जो समझ में आ रहा है वो ज़रूर सुनाइए दर्शकों को।
<laughs> मेरा तो खैर ज़्यादा बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन मेरे कुछ मतलब मनपसंद गीत है जो मैं हमेशा गुनगुनाती ही रहती हूँ।
हम्म। जी। हम्म।
जैसे नेहा जी का गाना है, वो मुझे बहुत पसंद है। <clears throat> मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से।
वाह।
मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। मेरी मोहब्बत से सांसें मिली है, सदा रहना दिल के करीब होके। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से।
बहुत खूब।
सॉरी मैं लिरिक्स में थोड़ा सा गड़बड़ कर दी हूँ, ठीक है।
अच्छा, आजकल जो टीवी वगैरह पे जो म्यूज़िक का प्रोग्राम आता है उसमें बहुत सारे टैलेंट को हम देखते हैं, लेकिन आपको नहीं लगता है कि शो खत्म होने के बाद लोग धीरे धीरे भूल जाते हैं उन कलाकारों को, बहुत कम ही लोग निकल पाते हैं?
जी। जी। ये है अपॉर्चुनिटी की बात होती है। कई बार होती है कि इंसान कोशिश करता है कि मैं आगे जाऊँ, आगे बढ़ूँ, लेकिन कई बार मौका नहीं मिल पाता। तो वो सही मौका अगर मिले तो इंसान डेफिनेटली आगे बढ़ेगा। और किस्मत की भी बात होती है कि हो गया, हो गया।
अक्सर बॉलीवुड में लोग कहते हैं किस्मत है तो सब कुछ है। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम ये चर्चा जारी रखेंगे। हमारे साथ बीना सिंह जी हैं और आप देख रहे हैं छू लो आसमान।
Kabir, please open the door, otherwise I'll shout.
तुम चिल्लाओगी? सच में चिल्लाओगी? मुझे चीखें बहुत पसंद है। चिल्लाओ, चिल्लाओ ना। बाय द वे, मैं कैसा लग रहा हूं? हाँ, तुमको पता है मैं जब भी किसी लड़की को मारता हूं ना, तो मैं ऐसे ही तैयार होके आता हूं। It's my style.
You are bloody psycho!
मैं बहुत सॉफ्टली मारता हूँ, मेरी बात मानो, तुम भी मेरे साथ आ जाओ। लोगों को मारने में बहुत मजा आता है। You will enjoy.
तुम्हारे हाथ नहीं कांपेंगे मेरे इस खूबसूरत जिस्म के छोटे-छोटे टुकड़े करते समय?
मैं तो उन टुकड़ों को भी और छोटे-छोटे टुकड़े करूंगा। हाँ, बहुत मजा आएगा।
ब्रेक के बाद आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं छू लो आसमान और हमारे साथ आज बहुत ही अच्छी कलाकार हैं जिनके अंदर बहुत सारी संभावनाएं हैं। उनका नाम है बीना सिंह। बीना जी, आपका फिर से स्वागत है ब्रेक के बाद।
थैंक यू जी, शुक्रिया।
आ, आज के दौर में आपको क्या लगता है कि जो गीत लिखे जा रहे हैं वो लोगों की ज़ुबान पे चढ़ते हैं या फिर दिमाग, दिल या दिमाग में कहाँ जाता है वो गाना?
एक्चुअली पहले कनेक्ट करना बहुत मुश्किल, वही तो कह रही हूँ कि वो अजीब से मतलब है ना, कुछ समझ नहीं आते कि क्या लिरिक्स होते हैं।
हम्म। जी,
बेबी को बेस पसंद, अब मुझे नहीं समझ में आता कि किस तरह के, हाँ सुपर हिट है, वही है, म्यूजिक होता है, कैची होता है और
सुपर हिट है, लेकिन आपको भी लिखना पड़ेगा जब आप मार्केट में आ जाएंगे, डिमांड होगी तो आपको लिखना पड़ेगा।
ज़रूर लिखेंगे अगर मौका मिला।
मुन्नी बदनाम हुई, हाँ, सब लिखना ही पड़ता है।
मुन्नी बदनाम है, झंडू बाम हुई। अब मैं वही कह रही हूँ कि लिरिक्स है थोड़े से प्रॉब्लम तो है बट ठीक है चलो अगर यंगस्टर्स लोगों को पसंद आ रहे हैं, हिट हो रहे हैं तो जैसे जैसे सिचुएशन वैसे हम लोग को एडजस्ट करना ही पड़ता है इंसान को।
हम्म।
तो
ऐसी कोई घटना याद आ रही है जब आप कहीं भी गा रही हो और कुछ ऐसा हुआ हो जो कभी भूल ना पाए आप?
हाँ, मैं अ, मैं जब लाइव शोज़ करती हूँ तो अभी आज तक ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई कि उसमें गाते समय या कुछ।
हम्म।
लेकिन हाँ, एक बार ज़रूर ऐसा हुआ कि अ, मैं बिना रिहर्सल मतलब मेरे म्यूजिशियंस आ गए और अ, अ, मैं गाना गाने डायरेक्टली आ गई।
हम्म।
तो ऐसा हो गया कि म्यूजिशियन कुछ और बजा रहे हैं, मैं कुछ और गा रही हूँ और मैं ऐसे हो गया कि मेरे को बस रोने जैसी हालत हो गई तो सबने कहा बंद करो बंद करो।
<laughs>
फिर मैंने बड़ा धीरज रखा, आधा घंटा समय लिया और बाद में फिर मैंने आधा घंटा अच्छे से परफॉर्म किया।
हम्म।
बट फिर भी वो फीलिंग आती है कि कभी ऐसा हुआ नहीं।
जी। हम्म।
तो वो गलती खैर मेरी थी कि मैं बिना रिहर्सल के इतना कॉन्फिडेंस था कि शायद कर पाऊँगी, तो वो वो तो अभी भी मुझे याद है कि मुझे नहीं करना चाहिए।
हम्म। नहीं, गलती तो उधर भी हो सकती ना।
<laughs> नहीं हो हो सकती थी बट फिर भी थोड़ा केयरफुल रहना ज़रूरी है।
हम्म।
तो वो मुझे अभी तक ध्यान में है कि <laughs>
बिल्कुल। और शोज़ वगैरह कहाँ कहाँ किए हैं आपने आप आज तक?
मैं बहुत यही मतलब ज़्यादातर यही मुंबई में ही किए हैं और दिल्ली में भी किए, पंजाब में भी किए हैं।
मुंबई में ही। हम्म। हम्म।
तो
मज़ा कहाँ आता है आपको? जैसे दिल्ली जाके कुछ चेंज लगता है, पंजाब जाके, मुंबई से कुछ अलग?
नहीं ऐसा नहीं है, दिल्ली में ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलता है, मुंबई में भी मिलता है, ऐसा नहीं। अब जैसे मैंने हाल ही में किया था एक, तो ओल्ड सिटीजन्स के लिए इतने उन्होंने प्यार दिया, आशीर्वाद दिया, अच्छा लगता है। तो डिपेंड्स, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म, चैरिटी टाइप होगा कुछ?
अ, हाँ चैरिटी ही थे, लेकिन बहुत मज़ा आया, उन्होंने इतना आशीर्वाद दिया, पूरा पैक था। और अ,
हम्म। और आज के जो सिंगर्स हैं कौन कौन पसंद है आपको?
अ, मुझे श्रेया जी बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है, she is to good. मतलब लता जी के बाद श्रेया है, बाकी सब भी ठीक है बट मेरे जो है वो I really love her.
हम्म। हम्म। Kavita ji गायब हो गई, कविता पौडवाल।
हाँ वो बहुत टाइम से है ही नहीं, I think Bangalore में वो सेटल हो गई है, वो भी बहुत अच्छा गाती हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा गाती हैं।
हम्म। अनुराधा पौडवाल उनकी मम्मी थी।
हाँ एक्चुअली वही याद आता है, पौडवाल जी से मुलाकात हुई थी जब मैं विविध भारती में शोज़ कर रही थी एज अ आरजे, मैं स्क्रिप्ट लिख के अ, बोलती थी, तो उसी दौरान मैं बहुत सारे कलाकारों से मिली, उनका इंटरव्यू लिया, तो अनुराधा जी के साथ भी मिलने का मौका मिला, उनका भी प्रोग्राम किया।
जी। हम्म।
तो अभी बहुत ज़्यादा एक्टिव तो नहीं है वो, बट हाँ, बट उनकी आवाज़ में वही जादू है आज भी।
हम्म। अच्छा, कभी ऐसा भी होता है कोई गाना सुन के आपको बहुत गुस्सा आ जाता है कि क्या ज़रूरत थी इस गाने की?
हाँ आता है, क्यों नहीं आता है।
हम्म।
<laughs> कुछ गाने जिनमें कोई तुक नहीं है, कोई कुछ नहीं है, बच हिट हो जाता है बच्चों के सामने, स्पेशली बच्चों के सामने एक थोड़ा सा।
हम्म। लेकिन हिट भी हो जाता है वो। चार चार बो, बोतल रोज का।
हाँ, चार चार बॉटल रोज का दारू पीते क्या हो।
<laughs> लुंगी डांस, पता नहीं आजकल क्या लोगों को पसंद आ जाए, इसलिए कभी भी कोई भी गीत आपके सामने आ जाए तो आप
हाँ वही वही। आज होंगे तेरे बच्चे मेरे बच्चे तेरे बच्चे, मैं बोला ये मतलब एक अजीब लगता है सुन के, फिर मज़ा नहीं आता कि ये गाना दे।
अच्छा, जब आप जैसे एक्टिंग की बात की आपने, जब कोई बढ़िया रोल मिलेगा तो उसमें क्या मतलब आप पसंद करना चाहेंगे, किस तरह का किरदार हो?
ऐसे एक्चुअली एक्टिंग के बारे में बहुत सोचा नहीं। हाँ, मुझे लोग बोल कोई अच्छा सा like character type you know
तो अगर मिलेगा तो? hmm. Heroine नहीं बनेंगी आप, कैरेक्टर ही करेंगी। <laughs> क्योंकि अभी तो
<laughs> हीरोइन तो मैं अपने गाने में ही बन जाती हूँ।
हम्म।
अभी कवर सॉन्ग्स करती हूँ तो मैं हीरोइन रहती हूँ।
हम्म।
तो ऐसा सोचा नहीं है। देखो ऐसा है कि अगर अच्छा मौका मिले, अच्छा कुछ रोल मिले, जिस जो दिल को अच्छा लगे, वही एक बात होती है दिल की कि अगर हमको दिल को अच्छा लगा तो वो करते हैं, नहीं अच्छा लगा तो मना कर देते हैं।
जी। हम्म हम्म। दिल की बात जो कह रही हैं बीना जी, उसका मतलब सीधा सीधा है, दिमाग की बात नहीं है। दिमाग में बिजनेस होता है, बहुत कुछ होता है, लेकिन दिल से जो चीज़ निकलती है वो लोगों तक पहुंचती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको ऐसा कब लगा कि आपके आपके पास कोई आदमी सोच रहा है आपके बारे में, आपको समझ में आ गया, चाहे वो म्यूजिशियन हो, चाहे वो म्यूजिक डायरेक्टर हो या कोई डायरेक्टर प्रोड्यूसर हो?
अ, मतलब मेरी फीलिंग्स की बात कर रहे हैं आप?
हाँ, आपको लगा कि कभी टाँका भिड़ गया दोनों तरफ में? फील हो जाता है ना कई बार,
<laughs> एक्चुअली काफ़ी लोगों के साथ कनेक्शन हो जाता है।
टेलीपैथी कहते हैं जिसको।
कई देखो कई लोग मिलते हैं जो एक्चुअली दिल से अच्छे होते हैं, जब उनके साथ काम करो तो
जब लता जी गाती हैं तो दुनिया को लगता है कि सब लता जी सिर्फ मेरी हैं।
हाँ, क्योंकि वो दिल से गाते हैं, वही होता है, रूह की बात होती है।
हम्म।
और मैं हमेशा बोलती हूँ कि कोई भी काम, चाहे वो संगीत हो या लिखना हो, अगर हम हमारे दिल से निकले और दूसरों के दिल तक पहुँचे, वही सक्सेस है।
जी। हम्म।
अगर वो नहीं हुआ तो वो सक्सेस मेरे हिसाब से, क्योंकि सबके सक्सेस की जो मीनिंग है अलग-अलग है, बट I feel कि दिल की बात अलग ही होती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो
लिरिक्स पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए या म्यूज़िक पे?
देखिए दोनों ओवरऑल सभी मायने रखते हैं।
हम्म।
अगर आप एक सॉन्ग लेंगे तो अ, पुराने ज़माने के भी देखो तो म्यूज़िक भी थे, ज़्यादा ज़्यादा शोरगुल नहीं थे, म्यूज़िक भी था, लिरिक्स भी था, गाने भी थे।
अभी तो ट्रैक्स पे ही लिखा जाता है गाने, काफ़ी समय हो गया ट्रैक पे।
हाँ हाँ, वो ट्रैक बन जाता है उसके ऊपर, हाँ डाल देते हैं लिरिक्स और गा देते हैं।
हम्म।
तो वही है कि सबके अपने अपने वैल्यू होती है।
कई बार ऐसा होता है कि कुमार सानू पिक्चर में गाना गा के जाते हैं, बाद में जब पिक्चर रिलीज होती है तो आवाज़ सोनू निगम की हो जाती है।
हाँ, ऐसा होता है।
इसको आप कैसे देखती हैं?
देखिए ये तो अपनी उनकी इंटरनल बात है। अब कई कई
नहीं, कभी अगर आपके साथ अगर ऐसा हो तो क्या गुजरेगी आपके ऊपर?
नहीं तो दुख तो होता ही है। हम देखो अपना पूरा अ, आ, जी जी हाँ, ऐसे का- कई सारे चीज़ हुए हैं इंडस्ट्री में कि सिंगर कोई कोई और गा के जाता है, बाद में जब रिलीज़ होता है तो कोई और होता है।
पंछी नदिया पवन एक गीत आया था। हम्म।
दुख होता है definitely, because I am also singer, लेकिन क्या कर सकते हैं वो ज...
दुख में सुख भी छुपा होता है, वो कलाकार पहचान लेता है।
हाँ,
कई बार सिचुएशन बहुत ही गमगीन होता है, लेकिन एक कलाकार जाकर सिचुएशन बदल देता है।
बदल दे।
कभी आपके साथ ऐसा हुआ कि सब लोग हंस रहे हैं या रो रहे हैं, आपने जाके चेंज कर दिया पूरा माहौल?
उम्म, ऐसा कुछ तो नहीं, अभी तक तो नहीं हुआ ऐसे मेरे।
खाना पीना किचन विचन से भी प्यार है कभी आपको?
हाँ बिल्कुल, I am a very good cook, ऐसे सभी बोलते हैं।
हम्म।
तो मैं
क्या पकाती हैं जो मतलब तारीफ होती है?
<laughs> मैं वेज में सारे आइटम्स बना लेती हूँ सभी।
नॉन वेज नहीं खाती ना?
नहीं, I am a pure veg.
तो सभी
छप्पन भोग की जो भाषा होती है, छप्पन भोग कहते हैं, वेज में ही संभव है, नॉन वेज में तो पता नहीं।
<laughs>
छप्पन छप्पन भोग सिर्फ वेज में ही कहा जाता है। आप कितने वेज बना सकती हैं, कितने आइटम?
हाँ। ऑलमोस्ट जितने दिमाग में आते हो ऑलमोस्ट सारे, स्नैक्स भी बना देते हैं।
दिमाग में आता है, दिल वाला नहीं। <laughs>
<laughs> वो दिमाग की बात है, लेकिन मैं ज़्यादातर मैक्सिमम फूड बना सकती हूँ, मैक्सिमम।
जी। अच्छा, आज देश में जो राजनीतिक स्थिति है, बहुत सारे युवा उसमें काम कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि भारत का भविष्य कहाँ जा रहा है, या कुछ सुधार सुधार देख रही हैं आप?
देखिए ऐसा एक हाँ।
अच्छे दिन की बात की गई थी, सबका साथ सबका विकास, एक कलाकार के तौर पर
<laughs> देखिए इस ये बहुत ही सीरियस टॉपिक है और
नहीं, आपको कुछ महसूस हुआ बदलाव, कुछ बदलाव देखने को मिला आपको, महसूस हुआ कभी, या सब कुछ वैसे ही चल रहा है, सिर्फ कहने की बात है?
I think वैसे ही चल रहा है, बहुत मेजर चेंजेस तो नहीं देखे मैंने। पॉलिटिक्स मुझे ज़्यादा रुचि नहीं है, मैं ज़्यादा उसमें जाती भी नहीं हूँ और I feel कि और होना चाहिए, जो ग्रोथ होनी चाहिए और भी होनी चाहिए।
प्रधानमंत्री जी को तो आपने देखा होगा, बहुत बिजी रहते हैं, इसके पहले भी बहुत सारे थे, कुछ अंतर महसूस होता होगा आपको, कुछ फर्क तो महसूस होता होगा ना कि मोदी जी बहुत काम कर रहे हैं?
जी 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 जी। <laughs> जी जी ये तो फिर नहीं है। देखिए कुछ चीज़ों में अ, जैसे अभी अ, कुछ चीज़ों में नेगेटिविटी भी आई है, पॉजिटिविटी भी आई है, तो वो पॉलिटिक्स में होती ही रहती है।
हाँ।
अब जैसे उस पहले टाइम था तो उसमें भी ऐसा ही था कि कुछ चीज़ों में सही हो रहा है, कुछ में गलत हो रहा है, तो सबके अपने अपने विचार हैं।
हम्म।
तो
बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ वाला भी एक नारा दिया गया,
<laughs> जी।
उसका असर आपने देखा कहीं?
ऐसा बहुत तो नहीं देखा। I mean because देखिए हो सकता है शायद मैं हम लोग मुंबई में हैं तो मुंबई में ऐसा कुछ एजुकेशन वाइज ऐसा कुछ है नहीं, तो प्रोबेबली इंटीरियर।
ये बातचीत हम जारी रखेंगे, लेकिन कुछ गीत आपको दिखाते हैं जो बीना जी ने गाए हैं और आप उसका वीडियो का आनंद जरूर लीजिए।
ठान ले दिल से अगर तो दुनिया बदल सकती है तू, सोच ले दिल से अगर तो किस्मत बदल सकती है तो। Hey you, it's you, it's you, it's you, it's you, it's you.
तो आपने देखा कि बीना जी की गायकी में किस कदर एक मोहब्बत है, एक लगाव है और एक धड़कन है। इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि जीवन के संगीत में तो होना है शामिल हमें, धुन चाहे कोई भी हो, साज को बजाते जाओ। आपको कभी लगता है ऐसा कि कोई भी सिचुएशन हो उसमें हम फिट हो सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि बचपन से यही सीख दी गई है, तो आज भी ऐसा कोई भी सिचुएशन आ जाए, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, ऐसे कभी डरती नहीं हूँ कि अरे ये क्या हो गया।
हाँ। डरती तो आपको शायद सुरेश वाडकर जी और कविता जी के साथ काम नहीं मिलता, उस बारे में बताइए।
<laughs> हाँ, ये बहुत बड़ा अ, मतलब it was my luck कि मुझे उनके सीडी में गाने का मौका मिला।
हम्म।
साई उत्सव एक अ, है जिसमें मेरा एक गाना आया और बहुत खुशी की बात है कि अ, उसमें बड़े-बड़े कलाकार।
साईं बाबा को आपने सुनाया?
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, वो प्रसन्न हुए हैं।
साईं बाबा को आपने सुनाया? तो हम चाहेंगे कि दर्शक भी अभी अपने आप को थोड़ी देर के लिए साईं बाबा मान लें, गाएं रही।
जी जी।
करूँ वंदना साईं जी तुम परम पिता परमेश्वर हो, सुखी रहे परिवार मेरा, हे साईनाथ ऐसा वर दो।
वाह, ऐसा वर दो।
<laughs>
हर लड़की के जीवन में वर बहुत ज़्यादा मतलब महत्व रखता है। आप इस मामले में क्या सोचते हैं कि कैसा वर होना चाहिए इंसान के, एक औरत के साथ?
देखिए, कोई भी हो, पार्टनर हो, सबसे पहले समझना ज़रूरी है। एक दूसरे को समझो तो ही आगे गाड़ी बढ़ेगी, अगर नहीं समझ पाए तो वहीं अटक जाती है।
पहले शादी होती थी, बाद में समझते थे और लफड़ा होता था।
हाँ, हाँ, हाँ।
आजकल बहुत कुछ बदल गया है।
<laughs> पहले ऐसा था, था कि उनके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें नहीं होती थी कि वो ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए।
<laughs>
जो भी ब- शादी हो गई वो हाँ उनको मालूम है कि हमें निभाना ही है, तो वो दि, वो दिमाग में वैसे विचार होते थे। वो धीरे धीरे करके फिर टाइम के साथ एडजस्ट हो जाते थे और समझते थे। अब ऐसा है कि दिमाग में मुझे ऐसा चाहिए, ऐसा चाहिए, वैसा चाहिए, वैसा चाहिए, बहुत सारे कंडीशंस होते हैं, तो जब वो फुलफिल नहीं होते हैं तो फिर आगे जाके दिक्कत हो जाती है। तो ये है कि अगर हमें ये कबूल है कि नहीं, जो भी आया हम उनके साथ रहे खुशी से तो।
हम्म। एक कलाकार होता है, उसकी तमन्ना होती है कि मैं फला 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 के साथ काम करूँ फिल्मों में या वीडियोस में कहीं भी। आप सिंगर हैं, आपको अगर मौका मिलेगा कि भाई चूज़ करो किस हीरोइन के लिए गाना है, तो कौन कौन से नाम होंगे?
डेफिनेटली <laughs> डेफिनेटली करीना कपूर है, दीपिका है, सोनम है, they are all big names you know.
हम्म। hmm.
तो डेफिनेटली उनके उनके लिए प्लेबैक करने का मुझे बहुत I am I am मतलब ड्रीमिंग।
अच्छा, बहुत जो सीनियर सिंगर हैं वो कहते हैं कि मैं मैं समझ लेती हूँ, मैं माधुरी हूँ, मैं भाग्यश्री हूँ, फिर उस हिसाब से गाती हूँ। क्या आप भी उस तरह से सोचेंगे कि मैं करीना के लेकर गा रही तो उस मूड, वो फीलिंग आए?
हाँ, वो अगर कैरेक्टर में जाके गाते हैं तो किस टाइप का फीलिंग है, किस टाइप की भावना है, वो बहुत ज़रूरी है। नहीं तो फिर गाने का कोई मतलब नहीं है। अगर वो सीरियस है, फिर थोड़ा सेक्सी है, दीपिका जी को फील करो अगर उनका गाना है, तो नेचुरली उस टाइप का होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। अच्छा, इस देश में, विदेश में, पूरी दुनिया में बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं जो गाना तो चाहती हैं लेकिन कभी सीखने का मौका नहीं मिलता, कई बार स्टेज पे जाने का मौका नहीं मिलता, कई बार उनके साथ धोखा होता है। उन लड़कियों को आप क्या कहना चाहेंगी इस मुकाम पे पहुंच के?
देखिए, ऐसा मैंने भी कभी सोचा नहीं था कि मैं सिंगर बनूंगी, कभी भी नहीं सोचा था। लेकिन क्या होता है कि ये यूनिवर्सल लॉ ऑफ नेचर है एक, कि अगर हम जो सोचते हैं वो डेफिनेटली कभी ना कभी होता है। But what is important is हमें उस पर विश्वास होना बहुत ज़रूरी है कि डेफिनेटली मे बी टाइम लगेगा, किसी लोगों को कम टाइम लगता है, किसी लोगों के लिए ज़्यादा समय लगता है, लेकिन होता ज़रूर है।
जी।
ये मैंने मैंने देखा है।
हम्म।
जैसे कविता सेठ हैं, उनसे मैं जब इंटरव्यू कर रही थी तो उन्होंने भी यही कहा कि मैंने कभी सोचा नहीं था, लेकिन वो हमेशा विजुअलाइज करती थी कि मैं स्टेज पे परफॉर्म कर रही हूँ, कर रही हूँ, कर रही हूँ, तो एक दिन ऐसा हो गया। तो वो डेफिनेटली है कि हमें उस पर फेथ होना है कि मेरा होगा होगा, लूज नहीं करना है।
कुल मिलाकर हम होंगे कामयाब एक दिन, मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास।
यस yes, बिल्कुल, ये बिल्कुल सही कहा।
तो निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि जिस तरह से आज बीना सिंह ने अपनी प्रतिभा का जो एक लोहा मनवाने की कोशिश की है, उसमें लगातार इनको सफलता मिल रही है और आगे भी हम दुआ करेंगे कि इनको लगातार सफलता मिले, इनके जो ख्वाब हैं वो पूरे हों। हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हम दुआ करेंगे कि आपने जो ख्वाब देखा है वो पूरा हो।
Thank you so much for the time. Thank you so much, thanks a lot.
तो इस खास पेशकश में इतना ही, बाकी की खबरों के लिए आप देखते रहिए in24news और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।